तो गलम ने बढ़ा रहा कि स्विच फॉर्वर्डिंग कैसे करता है और राउटर पर फॉर्वर्डिंग कैसे होती है तीन तरीके देख फॉर्वर्डिंग करने के पहला तूसरा तीसरा सब्सक्राइब कैसे होती है कि यह सब्सक्राइब करने बोला के सर आपने बोला कि जब भी कंप्यूटर आप जन्रेट करेगा destination mac all f होगा और destination mac एक header में गया होता है all zeros दोनों की अपनी अपनी अलग significance है या ठाइट और इस टिनेशन मैं जो all f है और यह जो all 0s है कौन से हेडर में कौन से हेटर में और फेटर में लेर टू हेटर को रीड कौन करेगा स्विच जिसकी वज़ा से ट्राफिक क्या होगा ब्रॉड का इसको कौन रीड करेगा जिसके लिए यह आर्प जन्रेट हुई है जिसके लिए आर्प जन्रेट हुई है जिसके लिए आर्प जन्रेट हुई इसके एलावा कल मैंने आपको मैंगेटरस टेवल में इंटरीज दिखाई थी अगर आपको यादो & static मैंगेटरस टेवल में इंटरी बिल्ड़ गप करना लम आपको यादो और ये पर पे पॉर्ट पे पर पड्दिकूलर मैंगेटरस को डिनई कैसे करते हैं सिधाया यार यार दाड वास्ट बेसिक स्टफ तो जैसे आज मैं आया है इनोंने क्वेशन पुचा पिंग से रिलेटेड कुछ गोशन दा इनोंने रा सर्फ पिंग में टीटील का क्या सिगनिफिकेंस होता यह कुशन दा आपका हाँ बेश आप पिंग करते हो आपको बता है मैं एक्जुली क्या किया है एन अईसी काड पर बैठे बैठे है इस पिंग में सोर्स क्या रहा था गोशन लिट से मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मैं सोर्स और आप क्या हो जो मेरा नाइसी कार्ट पर मैंने इपई डिफाइन की हुगी इसे ने लिखते होंगे तो इसे लिखते होंगे आज इसके बारे में फ़टा था कम पता है एक मिन्टे यहां दिखा दो यह क्यों नहीं आ रहे हैं अब तुछ बंद पड़ा क्या ही पिजा रखिये मैंने तो जो भी आईपी मैंने अपने नईसी लाटे पर दे रख्यों कि वह किसमें जाएगी सोर्समें और मैंने पिंग इसको मारा 117 001 एक इसकी है मेरे नईसी कार्ड की तो जब मैंने पिंग मारा यहां क्या लिखाया तो पिंग में टीटील का क्या सिगनिफिकेंस है परस्ट अवाल पहले यह बता हुए तो नेटवर्क में टीटील का क्या सिगनिफिकेंस है ठीके जी वेरी गुड पीटील हम यूज करते हैं किसलिए पीटील स्टेंड्स वार टाइम टूलिप पहली बात याद रहना है कोई टाइम नहीं है जिस उन नौट अ टाइम यह स्पेसिफाई करता है कि ए पर्टिकुलर पैकेट कि नेट्वर्क में कितने एल्ट्री डिवाइस इसको ग्रॉस कर सकता है किया स्पेसिफाई करता है एक पर्टिकुलर पैकेट कितने हॉप्स ट्रेवल कर सकता है एक हॉप्स ट्रेवल करने का मतलब एक एल्ट्री डिवाइस को क्रॉस करना अब कितने लोगों को यह बात पता है कि जब ट्राइफिक राउटर से पास होता है उसका टीटील क्या हो सब्सक्राइब करता है तो हमेशा याद रखना कि राउटर है राउटर से कभी भी कोई ट्राफिक जाएगा उसमें टीटील क्या हो जाएगा जो भी पीच्छे से वैलिए उसमें माइनस और टीटल टीटील राउटर रिशीविंग इंटरफेस पे क्या कर देता है रिदिउस बोल तकता हूं एगी बात है वैरे क्या बोला ट्राफिक मेरे इंटरफेस पे रिसीव हूँ हा रिसीव होता ही मैने टीटील क्या कर दिया धिरें gases से इसिक दिक भट गऑन मों तो टीटेल अग्यो बता है कि मेरा कितने होस्ते अस्ते तर सब्सक्राइब कर सकता है पिंग में टीटियल ऑंस पॉष्ट है नियुकुच अ किया धिरे हुआ सब्सक्राइब एक अमेरे लोकल नेट्वर्क में पता हो यह तो कम्प्यूटर ऊपके पता होता है पिंग भी तेसे पहले कि सामने वाला यूजर मेरे लोकल नेटवक में exist करता या remote में कैसे बता होताинки पुप्यूटर प loss I patrol country class सब्सक्ति अल Taraयगा यह रहेच एक यूजर रा जूजर इसकी ifij एक और यूजर उसकी आई पी है एक स्लाश उसकर रहा हूं ऐसा 27 यहाँ भी का यूज़ कर रहा हूं 27 इस यूजर को पता होगा कि इसके निट्वक की निट्वक आईडी के अब रॉट का सटीग है अरचो पर हो तो गलत broadcast ID बता रहे हो आती है subnetting करने यू नो how to subnet our network तो बताओ इस network के लिए इस IP के लिए broadcast कि अपर वाली आपी के लिए नीचे वाली आपी के लिए पूछ आप हुमारे बसका नहीं है यार 31 ही कैसी हो जाएगी जीरो से 31 में सौ आएगा अभी कैसी बात कर रहे हो 126 चानवे से स्टार्ट होगा चानवे मैं एड़ कर लो आप 30 117 यह नेटवक आईडी होगी और यह क्या होगी ब्राट गासे डिप कैसे निकालते हैं वह आपको पता होना चीए इस वांग तिन अगर आपको सब्नेटिक नहीं आपे यह गलग बात है तो उपर वाली आईपी उपर वाले नेटवक में लाई करती है नीचे वाली आईपी सर्दय दस डियों जीडों सोग ओंगों पहले इंपता कि यह अइपी मेरे तो फॉत नहीं करती अगर मुझा दूसरर नेटवक में जाना तो मुझा किसके पास जाना पड़ेगा डिपार टीटवे के पास किसके पास जाना पड़ेगा डिफाल्ट गेटवेबस सी दी-सी ब पिंग में जब एक यूजर दूसरे यूजर को पिंग कर रहा है तो यूजर उससे कितना हॉप अवे है तो यह चीज आप किस से जख कर सकते हो है टीटील से ठीग है जिए कर दो कर दो कर दो कि अब यह चीज़ आपके साथ क्या लान क्या होती है लोकल एडिया है उद्धी में बड़ोकल एडिया ने टूँब कि इजी और ने रचुक यह ने तो यह ने तो ने तंब कि इंसाइड़ अपर्टिक्रिवलर एडिया इस वाइड अधिया लोकल एरिया準 वग्रप का मतलब हैं सिंगल लेटवॉरग एक सिंगल निटवग को क्या बोलती है यह बोलते हैं लाग कि ले ब्रिशन इसलियर यह जर पड़र तक हमने यह पढ़ाओ कि इस पह एक को लान exist करती है कि switch different networks को connect करने के लिए यूज नहीं होता स्विच किस लिए यूज होता है same network के users को connect करने के लिए अब तक हमने यहीं बड़ा थिक पर broadcast domain कितनी होती है कितनी होती है कि इतनी होती है अब लैंड का मतलब क्या होता है single network virtual land का क्या मतलब होता है कि virtually आई विल डिवाइड देश सिंगल लैंड इन्टू मुल्टीपल लैंड मैं वर्चुली क्या करूंगा इस लैंड को डिवाइड करूंगा किसमें मुल्टीपल लैंज में क्यों है इस वेरी गुल देखो जी समझो लॉजिक क्या है यह स्विच है इस पर 24 पोर्स है लेट से कितने बोर्स है 24 यह डिवाल्ट क्या होता है जब भी यूजल ट्राफिक वेशता है इस इंटरफेस पर हुए इट करता है। स्विच अगर वह ट्राफिक क्या है विए ब्राइब तो स्विच इस पर्टिकॉल इंटरफेस को छोड़के बाकी हर एक इंटरफेस से उसे क्या बैई देता है रेपलिकेट कर देता है यह सुर्ण अलिभी के टेर ने इस जेकारिम्ह करेंगो है कि पहला केस दूसरा केस्ट एक-विच्ग की तीन स्विच्ग कि कि अगर ट्राइफिक यहां से यहां इंटर करर रहा है तो यहां से भी भार जाएगा यहां से वियर यहां मतलब अगर एक broadcast send कर रहा है वो तो दूसरे एंड तक forward हो रहा है और मैं इस broadcast domain को क्या करना जाता हूं divide क्या करना जाता हूं इसलिए मैंने क्या बनाई what I come up with VLAN अब VLAN बनाने का benefit क्या होता है क्रियेटिंग VLANs मीन्स क्या लिखा मैंने रिगार्डिंग का लिखा रिगार्डिंग का लिखा क्रियेटिंग VLAN means dividing broadcast domain on switch need of dividing broadcast domain क्या फाइदा है क्या जरूरत है broadcast domain को divide करने की benefit क्या होगा i am u Amug class क्या हो जाएगा limit मैं जिसको अपना अपना अच horr colony यह जाईगा यह नहीं होす के वाद कभी Play Store नहीं जाएगा यह होगा कप जम्हें अप्रोंडिस्ट सब्सक्राइन को क्या कर्दूमिंगा चाल लिटिवाइज रनेसे मेरी broadcast domain क्या हो जाएगी limit ठीक है जी मेरा broadcast traffic क्या हो जाएगा limit अब limit करने के लिए करना क्या देखो जी by default switch पे एक broadcast domain होती है तो होता क्या है एक port पे जब भी traffic hit करता है बाकि हर port से क्या लगाता है बहुत क्योंकि सारे के सारे ports क्या होते हैं सेम वीलन के क्या होते हैं मेंबर होते हैं आपने CCNA में बढ़ा और वह वीलन कौनसी होती है वीलन वन लेकिन अब मैं क्या करूंगा switch पे क्या करूंगा create करूंगा क्या मुल्टिबल वीलन पहली बात यह सिरफ वीलन create कर देने से broadcast domain divide नहीं होगी क्या बोला मैंने by just creating the VLAN we cannot divide broadcast domain so how broadcast domain is divided by assigning ports to particular VLANs let's say on this switch we have four ports by default all ports are member of VLAN one I will assign these two ports to VLAN 10 now when user connected to VLAN one will generate a broadcast switch will replicate it to only ports which are member of same VLAN जब 10 वाला user broadcast generate करेगा तो switch उसको replicate भी कौन से ports पे करेगा वीलन 10 वाले ports पे जिससे broadcast domain क्या होगी divide पहले एक single broadcast domain थी अब इतनी broadcast domains हो गई दो अब question क्या है इस switch पे 24 ports है और मुझे इन 24 ports को तीन broadcast domain में divide करना है क्या करूंगा है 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 एक बार अपनी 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 कोश्चन पर दुबारा आजाओ एक switch है उस पर मैं जाता हूंगे तीन broadcast domains हो क्या करूंगा पहली जीच क्या करूंगा create two villains कौंसी कौंसी वीलन क्रेट करूंदो लेट से two और three कर दी आप क्या करूं आप पोर्स को आप कह रहे हो वीलन two का मेंबर बना दो और बाकी आप पोर्स को वीलन three का मेंबर बना दो तो टोटल broadcast domains कितनी हो गई switch पे तीन total वीलन कितनी हो गई but keep this thing in mind जब तक मैं पोर्स को वीलन से assign नहीं करूंगा तब तक broadcast domain divide नहीं हो इतनी बात clear सबको और को benefit लगता है आपको million create करने का security किस तरह से security कैसे बढ़ेगी आपको आपको security कैसे बढ़ेगी concern अभी भाई है यार मैं तो आपकी बात संदा हो आप क्या कह रहे हो लिखने वाला लिख तो बहुत कुछ देता है अबर रोता कैसे है वो concern किया उसका security लिखनेगा आप वीलेंड क्रियेट करने से security तब बढ़ेगी अगर मैं इंटर वीलेंड राउटिंग कॉन्फिगर नहीं कर रहा है ना खाना कुछ पराटा खाली अगर मैं खिला दिया हूँ इस तरह है तो नॉर्मल सी बात करने से security तब बढ़ेगी जब मैं इंटर वीलेंड ना इंटर वीलेंड राउटिंग कॉन्फिगर अगर मैंने वीलेंज बना दी और इंटर वीलेंड राउटिंग भी दर दी सो security कहें कि यार कि सबहीं बातों कर रहें हैं कि What do you mean by security… Access को कम करना है मैनने इस वीलेद इससे बात हिने करा यह access कि का चस्टान के लिलेपा अगर मैनने इंटर वीलें वाय जाना यह डरक्लें जाना हो इंटर जानों सब को पतहा ना इंच्टरन बनना होँ ऑठ से ए वही करना आप गगे तीके जिस सेग्यूरिटी इस सब्सक्राइब होगा जब मैं इंटर्विलन दॉट्टिंग कॉन्फिगर नहीं कर यह फिर मैं ऐसा भी कर सकता हूं यार यह पर्टिकुलर वीलें इस वीलें से बात ना करें इंटर्विलन दॉट्टिंग कॉन्फिगर करने के बात और कोई दंसान नेटवर्क मैनेजमेंट दिगा हो गया इसी कैसे इसन आगडर सो लोगों को मैनेजज करना ज़ाद मुश्किल है सौ लोगों को मैनेज़ गरना मुश्किल है आपने जोगों कभी नेज़ प्रिकी na Maria आई च्छी तो जब मैं चीजों को डिवाइड कर देता हूं then things are easy to manage यह नॉर्मल सा rule होता है आप अगर Britishers की policy पर जाओ डिवाइड रूर अब भी नहीं समझ पाए तो छोड़ो ठीक है तो वीलन क्या है और क्या benefit देती है हमने देख लिए वीलन इंफरमेशन स्विच का स्टोर करता है वीलन डॉट डाइड फाइल वीलन डॉट डाइड फाइल का स्टोर होती है फ्लैश मेंब्री कितने तरीकें स्विच पर वीलन डिफाइन करने हैं पहला स्टैटिक दूसरा डान स्टैटिक का मतलब जैसा आज तक करते आए थे आप स्विच पर जाते रहें वीलन का नंबर लिखते रहें वीलन 10 और वीलन 10 स्विच पर क्या हो जाती है ठीक है फिर मैं क्या करता रहा एक पर्टिकुलर पोर्ट को उस वीलन 10 का क्या बना देता रहा इतनी बात क्लियर सबको बहुत बाबलम नहीं डाइनमिक का क्या मतलब आप आप बना देता बना बना देता रहें वीलन 10 का क्या मतलब तो यह डानमिक होए वेस्टू डिफाइन वीलन और स्विच किया लो अब दीक है मिरको एक पोर्ट को पर्टिकुलर वीलन में डालना है कितने वेज़ हैं दो वेज़ हैं गरet क्या लिए करी और उस पर्टिकुलर फोट को उस पर्टिकुलर वीलंद का मेंबर बना दिया दूसरा वे डानमें सब्सक्राइब बता है यह सब्सक्राइब इसी विकेंड़ी बाद उसके बाद लेखेंगे क्या किया मैंने स्विच पर कौनसी वीलन की रेट करी एलेट से 10 और इस पोर्ट को कौनसी वीलन का मेंबर बना दिया बता है और अध। इस फोर्ट को मेंबर का मेंबर कैसे बनाते हैं पातका ये बता है अगई अगँद के तार आहाएं और वहीं लगा रहा है अगए अगया और वहीं लगा रहा हैं देना उतारने की मिजरुपनी है कुछ तुता करें मेरे शुपर बातों सुपर एक सो पैंसे संद्धा कोई कर रहा हो तो बदा रियादर हो कल क्या करना है कर दार अभी देखने रहा है तो पहला तरीका रहा है इस पोट को में मैंनुवली कौनसी वीलें को साइन कर दूंगा वीलें जाने तो मैं एक वीम पीए सर्वर बना सकता हूं कांसा सर्वर वीलें मैंनेजमेंट सर्वर होता है इसमें क्या होता है यह यूजर आपने साइबर रोम देख्या है साइबरोम यूज किया अभी किसे ने कॉलेज में बढ़ते हैं आप लोग साइबरोम होता है सिट्रिक्स भी होता है ऐसी बहुत सारी अप्लिकेशन आती है यह आपको लॉग इन प्रोवाइड करती है आप कंपनी में भी अपने डेस्टॉप पे जाके लॉग इन करते हो यू एक सर्वर ने मुझे ऑफंटिकेट किया और सर्वर डेटाबेस बना हुआ था पहले से यूजर नेम और इस पास्वर्ट के लिए कौन सी वीलान है 30 सर्वर ने इस पर्टिकुलर पोड़ किस मेंबर बना दिया 30 मैंने लॉग आउट किया यह पूर्ट फिर क्या हो गया फ् सब्सक्राइब कर दाएगा वह रिक्वस्ट फिर इसके पास जाएगी सब्सकर उसको पूर्ट को फिर उस पर्टिकुलर वीलन में डाल देगा जो उसके डिटाबेस पर डिफाइन होगा तो मेरा जो स्विच का पोड़ वह डायमिक अली वीलन को असाइन हो रहा है बाया सर वर that thing is called dynamic assignment और पहले तरह पहले भी में क्या आदा मैं switch के port को particular विलन से खुद साइन कर रहा हूँ कि अगा करेंगे तो आज ये पोल जी भी डिसक्स करेंगे रैक के इस प्यापको काम करना विस्दिवाला बग्प्रावलों? वाला व्प्रावलों? बग्रावलों? झाल कि एक स्विच है मैंने उसका अक्सेस लिया वालेट से कंसोल के बल से पहली बात असान बात पूछ रहा हूं कि एक स्विच का अक्सेस मैंने कैसे किया हूँ है मैंने एक स्विच को अक्सेस किया हूँ है तो इसी वोशन कि आपके सामने है कि इसको पेंग करके देखेंगे भाई मैंने एक स्विच रखा उसका अक्सेस ले लिया मैं स्विच पे बैटे-बैटे देखू हूँ है गैसे मैंने एक स्विच कंसोल के बल से ले रखा इस दिखना चीए ना सुच पे सुच बताया अपने एक स्विच पेड़ा रखा है रिमोट ली ली रखा है फिजिकली ली रखा इस शोर रन में तो रणिंग कॉन्पिगरेशन आ जाएगे ना भाई तुम कुश्चन समझो ना वाई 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 से तो मै अना जादा निमास मतलगो मैने स्विच को अंप मातलग एक्टिव सक कर रख शैया एकिस कर राख और तो तोल जीरो पे दिखे रहा भई आपको स्टार का मतलब क्या होता एक्टिव कनेक्शन होस्ट को और आइडल मैं तो हूं होस्ट कोई मैंने यूजरनेम और पासफ़र्ड डिफाइन नहीं क्या हूं कर लो मेरा नाम भी आजेगा या करके दिखाऊं यह सब चीजे आपने राउ लाइन कंसोल जीरो लॉग इन लोकल साथ ही साथ क्या डिवाइन किया क्या बूच रहा कौन है क्या है यूजरनेम पासफ़र्ड क्या है शो किसने एक्सेस किया हुआ है टेस्टने अर्लियर नो यूजरनेम और पासफ़र्ड डिफाइन तो मैं आपको तो यह पता रहा है कि मैंने शुच को सीचक के लोगा बीदिए और बैने इस बात पर जाएंगे आँ से ध जैने उस тов भूर हो को फिजिकली एक्सेस प्षिरिक न को के जिzeugए गए तरह देखिए अब सबसे पहले कमाने चल्डा बहुत और यह कई बर ना स्लो रिस्पॉइब करता है मैं कमाड टेश्ट टाइप कर देता हूं या थी बाद में विलान क्या रिखार हूं यह रिखार है बही स्विच पर विलान कमाड क्या होती है विलान आड को क्या नंबर से ग्रेट करो है हावी लाज डिशेट क्या बोल रहा है एरर आए पड़ो कितने लोगों को बता है वी टीवी के बारे में याद है क्या आप सिर्फ किस मोड में करेंट कर सकते हों शर्म ओर ट्राइंट मोड में ठीक है नहीं है यह नहीं क्या बना दिया आए पर टाहसके है मैंने वी लल में काम सी अंट्रेट बन गई कैसे बैर करा हूंगा जो VLAN, कौनसी VLAN बना ली, 100, अब मैं जाता हूं, मैं इंटरफेस F A 0 slash 1 को किस VLAN का मेंबर बना दू, 100, अब कैसे बनाऊंगा, statically, switch port access VLAN, तो ये particular command है किसलिए, किसलिए, एक particular interface को एक VLAN का मेंबर बनाने के लिए, ठीक है guys, अब चला ले 100 VLAN brief, आप देख सकते हैं, port number, port number, fpay 0 slash 1 किस VLAN का मेंबर बन गया, ठीक है जी, इस command में पर दिक्कत, आगे चलें, VLAN information store का होती है, flash information में किस फाइल में, VLAN dot, एक चीज़ दिखाऊंगा आपको, दिखाता नहीं हो है किसी को दिखा रहा हूं, time क्या हुआ, 24 hour format में बताओ, यार, एक मिनटर सेखने कितने होते हैं, 100 ना, भूल गया रहा हूं, तारिक क्या है, महीना, सब खतम कर दिया, तुमने, शो फ्लाइस, यहां देख्ट होई अब, time set होगया, शो फ्लैस, बहुत ध्यान से देखना, भाई कुछ बता रहा है, यह आगरी बार update कप हुई थी, आठ बज़के 49 मिनट पे, सॉरी, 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 गल्ती मेरी है, बारा बज़के 8 मिनट पे और 49 सेगिंड पे, ठीक है जी, कौन सी तारिक को, एक मार्च को, साल कौन सा था, भाई देख लो, मैंने एक और वीलन बना दी इस पे, हाँ विलार इडिशेट वहन सी बनाओ, भाई कुछ आगके बढ़ ले, एक के आगे बढ़ाई, शो, अपडेट होगी भाई, जैसे जैसे मैं वीलन सुच पे क्रियेट करता जाओ, वीलन डॉट वाई क्या होती जाएगी अपडेट क्या होती जाएगी, अपडेट होगी अपडेट होगी अपडेट होगी अपडेट करते ही टाइम फिर उड़ जाएगा, फिर पुराना टाइम दिखाएगा, तो अभी तो न्टीबी यूज़ करते हैं, जाए एक जाएगी, ञाएगी अपडेट क्या होगी अपडेट पर बढ़ेट रिफया तर इसीचर क्या है, यह त्योंज़ क्याएगी, जाएं लॉट में प्राधिट होगी, त्यूंज हम जी आएगेज़ की जूएगी, शो फिर अप्टेट होगे टाइम उपर बार से कंपेर करना देखो याओ अभी वी उपर टाइम लिखा हुए क्या टाइम है 19.25 और यहां निचे के टाइम है 19 अभी टाइम हुआ क्या चक करने एक बार 26.25 हुआ 26.25 पर यह अपडेट हुए होगी 15 सेकंड हुए हुए हमें फालत हुए बात करते हुए ठीक है बहुए एक लास्ट बार और वेरिभाई करा रहा हुए ठीक है और किशी को ना समझ मैं हो अभी VLAN, हाँ भी Suju, VLAN, which VLAN? 222, not 4x2 यह कमांड पे जलाने ही दिए जलाने ही जना फिर हो गई 27 दोबे अप्डेट कोई दिक्रत तो vlan.dat file क्या होती रहती है update as we are creating vlan चले भी आगे इतनी बाद समझ में आगई और यह dynamically vlan के से साइन करते हैं this is not in your slavers और यह सिस्कों के slavers में आई ही नहीं बेजागा आप कुछ भी बढ़ लो CCI बढ़ लो anything इसकों के बसका नहीं आ रही है ठीक है आगे जलते हैं देखते हैं वी लेंज और आफ तू टाइप्स कितनी दिलागी वी लेंज है पहली नॉर्मल रेंज ओ वी लेंज यह आपने ओवर्व्यू तो लिया ही होगा और दूसरा क्या एक्स्टेंडेट रेंज ओ वी लेंज ओ अ ठीक है बई नॉर्मल रेंज ओ वी लेंज कहां से स्टार्ट होती है वन से और कहां तक जाती है जिसाब से दो व सब्सक्राइब यह चाती है 1.002 से लेकर 1.005 तक तो शारी वी लेंज क्या है और 1.006 se पहले लेकिए 4095 तक क्या है extended range ओप यह रेंज है वी लेंड की जो मेरे पास है पहले से तोटल वी लेंड कितनी हो गई इतनी हो गई 4096 तो कोई बंदा जोसको थोड़ा सा मैट साता है वह इसली बता सकता है कि वी लेंड के लिए कितनी प्रिशन की गई होंगी बारा कि ट्रिशन की गई होंगी ऐसा मुझे कैसे पता जला है अजी है वाई देखो जितने हैडर पड़े हैं हमने है अगे तक हरी टीशेट वाले बाई जान सो सब्सक्राइब हैं तक उस हेडर में हर फील्ड का एक साइज होता है वह साइज हम किसमे किसमें इ investigating करते हैं अगर मैं कह रहा हूं ऐडर में फीलड चार वेटिस की है तो उसकी मीनिममम वील्यू को सखती है और मैक्सियू तूटू नी पावर कितनी आखकी है हो सिक्स्टीन किशमी और आप भी इस कारा हो नि मैं स्टार्ट कह र रहा ह cum जीरो से मेरे से खेलोगे ठीक है अब मानते हैं कि एक फिल्ड अगर आठ बिट की है कितने बिट की है आठ बिट की तो उसमें minimum value क्या होगी जीरो और maximum value क्या होगी अगर मेरे को एक फिल्ड का साइस पता है तो मैं उसमें exist करने वाली minimum or maximum value बता सकता हूं मैंने आपको यहां पर क्या बता दी minimum or maximum value और मैंने आप से क्या पूचि लिया साइस बिट्स को आप इसी के तो ऐसे कर लेना कभी भी नहां समझ मैं 0 to 4095 टोटल कितनी values हो गई ऐसे करता 4096 is equal to 2 to the power x now x is equal to भाई यह भी मैं बता हूंगा मैं अच के भी tuition रख लो ठीक है बाई इतनी वास समझ मैं एक normal range और मेरेत पास के यह weekend ये वो आरेंज़ रैंज्राक्ट ऺेता है मैं ये लिए बास टो रैंज आ रहे हैं, लोग रहें रहे हुआ, फफर रहे हैं रहे हैं ज्सक्राइज हैं, एक नेटवर्क में एक अजार डिपार्टमेंट्स होते होंगे क्योंकि आपने ऐसा ही बढ़ा है ना वी लैन मैं एक डिपार्टमेंट को एलोगेट कर देता हूं तो यू रीज थेंग के एक कंपनी में एक हजार डिपार्टमेंट भी होते होंगे नहीं कितने डिपार्टमेंट्स होते होंगे कंपनी कोई बहुत बड़ी कंपनी है लेट्स तौक बड़ी तौक अबड़ी कंपनी में डिपार्टमेंट्स होंगे कितने वी लैंस की जुनक पड़ी होंगे अब 200 वीलेंट्स की नीड एक अजार वीलेंट्स अनाम से फुल्फिल कर सकती है वाई कोई प्रॉबलम तो फिर यह एक इस्टेंडेंट रहें जब भी लेंग जो बनाई कोश्चन वेलिड लगा आपको कि जब एक नॉर्मल रेंज मेरे पास अविलेवल थी जिसको मैं पूरा यूज नहीं कर सकता क्योंकि इतना ज्यादा मैं अपनी ब्रॉडकास्ट डोमेन को डिवाइड करी नहीं सकता और ट्राइटू अंडरस्टेंड वन एक बात मैं बहुत ज्यादा क्लियर कर दूं कि राउटर बनना है यह राउटर टू है यहां पे इसी बंदेने विलन दस बनाई यहां पे 20 बनाई यहा यहां विलन 20 के लिए अलग यहां विलन 20 के लिए अलग क्यों राउटिंग किसके लिए करते हो डिफ्रेंट निट्वर्क के लिए किसके लिए करते हो तो विलन का एक्जिस्टेंस तो कहा है सिरफ यहीं और यहां पे कहा है सिरफ यहीं तो 200 विलन तो बहुत है अगर मैं य अग्सक्राइब कि यह दोस्टों की पहले ही मेरे पास इतनी ज्यादा विला थी तो बंदेर एंग दोटेंग विलंग बनाई क्यों अध्या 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 यह अध्या फिर्ट यह अध्या पार्डन इंट्रना अलपेशन पालिशी यह रड़ाउट इट कि इस तेबल बनाटा इसमें एंट्री रखता है हम ने कल ौन खेटरी तेबल देखी तीजा अध्या विलंग रग्या अध्या विलेंग दनेग मैंट्र ने तरफिश रखते हैं थिए तो पीछिसर विलंग 10 का मेंबर है थेकह बही तो कि यह करता है लगता है हमने कल में देखी तेवल में दो चीजे बताई दी मैंने आपको फस्स थी पोर्ट नंबर दूसरी चीज थी मैं अगतर एक और चीज होती है हमाँ पर वी लह यह यह यूजर एयए यूजर बिया तो स्विच एंटरी का बनाएगा पूर्ट नंबर एप जो यूजर रगनेक्टिड उसका मैं अगतरस क्या है वो कौन सी वीलन का मेंबर है टेंग है थी ऍस पोर्ट पर आएगा आप ऴॉतलर नम्बर वन पे स्विच को समझ रेगा कॉनसी बिलॉं से भेलांता है और उसको स्फुच कॉंसी बिलान से और इप एप से बात कर रहे हैं तो ट्र demographic आया दो वाम आपक्र दा जैन 10 का क्योंकि switch का हर port क्या होता है particular VLAN का member होता है अब उसने B से बात करने कि उसने रेखा B कौन से port पे connected है port number 2 पे traffic को क्या कर दिया send कर दिया अब यह extended range of VLAN कहां use करता है switch भाई यह feature सबसे पहली बात सबसे पहली बात सबसे पहले कौन से switches में बनाया गया layer 3 switches में फीचर पहले नहीं था क्यों बनाया गया layer 3 switches में feature just think like this is a switch fine आप layer 3 switch के एक port को layer 3 port भी बना सकते हो क्या बना सकते हो layer 3 port layer 3 port बनाने का मतलब देखो यह राउटर है राउटर का यह जो port है यह क्या है layer 3 port layer 3 port से मतलब क्या है कि मैं इस port पे क्या assign कर सकता हूं एक IP address लेकिन switch के port पे मैं कभी भी by default type address assign नहीं कर सकता लेकिन मैं करना चाहूं तो कर सकता हूं इसका मतलब मैं switch के layer 2 port को किसमें convert कर सकता हूं layer 3 port में मैंने convert कर दिया अब जैसे ही मैं switch के port को layer 3 port में convert करूंगा switch के एक rule है rule है कि मेरा port एक VLAN का member हमेशा होगा ही होगा तो switch क्या करता है internally उसको first extended VLAN क्या कर देता है assign कर देता है जो क्या होती है 1006 switch क्या समझता है इस particular port पे इतना भी traffic आएगा वो क्या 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 मेंबर होगा 1006 का this thing is clear अब अगर switch पे आपने 2 routed ports बनाए तो उसने by default क्या क्या आपने आप ले ली 1006 और 1007 तीन बनाए तो 8 भी मैं बनागर इगा देता हूं आपको यह देखो इस टाइम हम जी अब एस 갑िक्रणे क्याशक बेद गाल कर अब क्या स्विट्टेट बैद लटक है क्या सूर्ट ली एक स्विट्स हार क्या विशस्वेरे निकर यूजर्याशन पाट्वर्ट आड मेरा नाम बीं आजा अन्हें लोगों में भी यूं caucusर्या का फॉट्ति शप्याय क्यान तो भी आ रहा है वह वह है पर ऐसा यूदर ने आपको एक्जिस्ट नहीं करता और कोई करता साथ मुझे बता नहीं है अपना तो अठा दिया भाई रुको याद ऐसे नहीं हो अपके कलत है तो कि आ बैदो बढ़े लिगार विच्व Kubar get ने और के तरहते इंगा नहीं है तो प्रॉबलम आया स्विस्टू पर बात का तम इस स्विच पे मैं आठ पोर्ट को क्या बना सकता हूं लेयर थ्री क्या बना सकता हूं लेयर थ्री मैंने क्या किया वही एक इंट्रफेस एक पे 0-1 ले दिया सबसे पहले क्या कमाड चलाई , low switchboard क्माड चलाते ही क्या ऑग क्या क्या बना इस प्रॉट कहें सब्ताव मैंने क्या क्वांद ट्रॉट पें यहां क्माड टे लॉप gjort कर लिएप ऑप कमांड भी नी चलेगी आई-पी एड्रेस यह रेखो चल रही है मैं टैब दबा रहा हूं पूरा नी हो रहा ना वरना स्विच पे रूल क्या होता है आप दबाते ही हो पूरा कर देता है अब मैंने कमांड दुबारा के जलाई no आप देखो बागता ही ले लिया इसने no sorry आई मिनेट दी स्विच ने दिखा दिया कि उसके पूर्ट नमबर एक पे 0-1 से डिरेक्ट लेक्टी नेटवर्क कॉन से है 10.1.1.0-24 अब अगली चीज देखो शो वीलन इंटरनल यूसेज यह क्या बता रहा है कि इसने पूर्ट नमबर पास्ट इसने 0-1 को कॉन सी वीलन ने साइन कर दिया 1025 बाकी वीलन का है एक मिनटर रुको जी पर प्र प्र किसने फिर क्या करक्षा सुच पे बाकी बना रख चीए बाई वाई वीलन्स भी नहीं है बारा देख प्र कांसी वीलन्स आइन कर यहाँ ने मांग लिए ने वाज़िए ने वाज जिरो 25 25 25 25 24 25 25 25 में वेड़ गुब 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 मेरे गुब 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 मेरे को सिरा मैं से नेये हजार पाचिल री को ईसदाखिस दोबारा गरो एंग बार मेरे कॉर्टिंग इसको 1006 से स्टार्ट करना जिए राइड रूल ही होता गयार जब भी आप एक पोर्ट को राउटेड बनाते हो तो स्विच क्या करता है उस राउटेड पोर्ट को इंटर्नली एक वीलन असाइन कर देता है जो कौनसी वीलन होती है मेशा एक्सेंडेड रहे जाएं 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 जी कौनसे गाया है उन्यस वीस इकिस वाइस तरीस चौविस ट्रंक क्याना भाई हो सारे ट्रंक पोर्ट कभी भी शोवीलन ब्रीक में आपको नहीं दिखाएं आपकी यह डेखुंग आपको वाद आता हूं आपको वाद आता हूं ट्रंक होगा इस रहा देखाएं पर शोड़न वीलन पार्ट पार्ट तो असाइएं जरा ड़ेखता है एक हाएं भीलन अधन कर जाने होगा तो अब आपको एक बात समय में आ गई के extended range of vlan बनाने का यूस किया है कि जब भी मैं को लियर से नी बूर्ट बनाता हूं इसको internally एक वीलान असाइन हो जाती है जो किस range की होती है extended range की ठीक है यह बात clear आगे जलते हैं कि वी लैंड कि एलोकेशन में वी लैंड को नेटवर्ग में डिपलॉय करने के कितने तरीके हैं कि या करने के डिपलॉय आपको एक बात पता है कि के दो स्विच इस के बीच में हमेज़ा कैसा लिंक दोता है कि अप्रण ने बाबलम कि स्विच बैंक ये स्विच टू और ये स्विच थी आप दो तरह दो तरीके से वी लैंड को अलोगेट पर सकते हो अपने नेटवर्ग में पहला को एंड तू एंड जूसरा लोक पर एंड सी आलोगेट करने का मतलब किया है v-lên 10 का यूजर यहां भी है और v-lên 10 का यूजर यहां भी है एससे होगा क्या वेनेवर इस यूजर मिल जरेट रोड गास्ते कहां तर जाएगा एंड तर ग्राइब कैसे ट्रावल कर रहा है एंड टू एंड इस ट्लियर लेकिन दूसरा वे क्या है लोकल विलन लोकल विलन का बतलब क्या है तो इनका ब्राड़कास्ट यहीं रहेगा इनका ब्राड़कास्ट यहीं रहेगा ब्राड़कास्ट कभी इस यूजर से इस यूजर में ट्रेवल नहीं करें तो दिप्लाइब करनेंके लिए best method कौन सा कि दो यह इसकंग आपको एक तो मैंने क्या किया हर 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 मीलें के लिए यूजर रसाइं जिससे मेरी जिससे डूराय खता जिससे क्या होता है तो हर सुचिक जाता था थे यूजर बैंश करी तर दिया दूसरे स्विशब और टीसरे टीपार्टमेंट- न्हें पेख किया हुआ चोटा ना थैसे जब भी वी ऊ write करें गोओ जाएगा इस्विच पर इस्विच के किसी भी पॉर्ट मुंिन नहीं होगा ये शाओपकर किसी अर वीलन वियर अब आप पूछो करें जा क्यों रहा है क्योंकि यह लिंक क्या है भाई ट्रंक यह लिंक भी क्या है तो वीलन के बारे में हमने जितनी चीज़े देखने थी हमने देख वीलन टॉपिक इस ओवर लास्तिं बाद वीलन कि एक वी लॉन स्कन कॉम्निकेट डिफ्रेंट वी लेंस के नॉट कॉम्निकेट बाइ डिफॉर्ट कि अगली बात पर आते हैं एक स्विच कि जो पॉर्ट होते हैं वो दो टाइप्स की होते हैं फर्स्ट इस अक्सेस एंड सेकेंड इस प्रांग कि स्विच के पूर्ट आक्सेसोन में ना कहा मतलब है एग उस्टों आओं इस और इस लेकर आड आई इसान इसी अज़ा आट इसे होते हैं एकस्ट। एक स्विच्च एक और स्विच्च मैं बोल रहा हूं यह पोर्ट एक्सेस है इसका मतलब क्या है जिस VLAN का यह पोर्ट मेंबर है यह पोर्ट उसी VLAN के ट्रैफिक को अपने से पास होने देगा जिस VLAN का यह पोर्ट मेंबर है यह पोर्ट उसी VLAN के ट्रैफिक को खुद से पास होने देगा और किसी VLAN के ट्रैफिक को खुद से कभी भी पास होने नहीं देगा अगर मैं इसी पोर्ट को क्या बना देता हूं इसका क्या मतलब है मैं हर VLAN का मेंबर हूं और मैं हर VLAN के ट्रैफिक को अपने से पास होने दूंगा अब मैंबर हूं और ट्रैफिक का मतलब क्या हुआ मैं हर VLAN के ट्रैफिक को क्या करूंगा क्या नहीं करूंगा कि इतनी बात खत्म है अब यह चले यहां के देखो जी दो स्विच्च यहां एक यूजर गनेक्टिड है यह यूजर हमेशाhte VLAN का मेंबर होगा लेट सेइस पर्ट को मैंने इस भीलन का मेंबर बना रख़्ा है टेन का और रूट को मुछे क्या बनाना पड़ेगा nice क्वाना पड़ेगा X क्या बनाना पड़ेगा मैं हमेशे चाहूंगा न यह पोट हमेशे कौनसी वीलन का ट्राफिक करीखर है जिरब वीलन 10 का और रूल क्या होता है एक पर्टिकुलर पोट को जब भी मैं किसी वीलन का मेंबर बनाता हूं वो पाटिकुलर पोटत अपने आपि क्या मन जाता है एकसेस और एक पोड को मैं मैं मैंक्सिमम कितनी में नहीं में मर बना सकता हों श्र lawns की दो वीलेंज का वान इज डेक्ता वीलाइन सेकंडों वास्मून की बाइस क्बड़ दीट सकते हों कॉई एक याद रख सकते हो एक पसे विलन का 10 तो जब भी आप एक switch के port को particular villain का member बनाते हो खुद ही क्या बन जाता है access बन गया यहाँ भी आपने particular port को कौनसी villain में डाला 10 में यह port भी क्या बन गया access क्योंकि आप चाहते हो यह port कौनसे कौनसी villain के traffic को forward करे 10 क्या ठीक है जी आपने यहाँ और user लगाया क्या हो भई कौनसी villain में डाल दिया एक और user लगाया कौन सी villain का member बना दिया 20 का एक और user लगाया कौन सी villain का member बना दिया 30 का कोई problem अब क्या यह 10 20 30 और यह 10 20 30 आपस में बात करेंगे यह यह बिल्कुल सही कह रहे हैं पहला इन्हें बिल्कुल सही answer दिया कि बाई इस particular port को भी किस villain का member बना दू एनका इस particular link को कौन सी villain का member बना दू और इस particular link को कौन सी villain का member बना दू 30 का तो 10 10 से बात कर लेगा 20 20 जे और 30 30 से क्योंकि rule क्या होता है switch traffic same VLAN में ही forward करेगा different VLAN में तभी forward नहीं करेगा तो होगा क्या traffic का flow देखें let's say इस user को इस user से बात करनी थि यूजर का mag address क्या है इसका weighing डर्स क्या है इसकी आइपे क्या है इसकी गया,, विंस पर्टिगुलर Whats Assault इस पर्टिकुलर यूजर ने टेंटाट तो से बात करनी थी तो 10 10.2 से बात करने के लिए इसे 10.2 का क्या चाहिए यार तुम हद नी करते बहुत बात मैं बोल रहा हूं इसे 10.2 से बात करनी है क्या चाहिए आप बोल रहा हूं इपी अड्रेस तो 10.2 क्या है मैं अड्रेस आज लगता है ज्यादा हो गया ही खतम कर देते हैं मुझे भी तो लग रही होगी मुझे इतनी हुआ चाहिए है वो दोका दे रहा है आपकी तरह जैसे आप बैठे और जता रहो हो कि हमें समझ में आ रहा है वैसे यह भी दोका दे रहा तुम्हें हवा लग रही है वन पे पोड नमबर वन कौन सी विलन का मैंबर आए वीलन 10 का अब एक रूल नॉर्मल सा रूल है कि विज इस बॉड़ोड कास्ट को उनी पॉट्स पे एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो 20 भी इसी तरीके से बात करेगी और 30 भी ठीक है अब सबसे बड़ी प्राप्लम क्या है अगर यह पर्टिकुर्टर लिंक डाउन हो जाता तो 10 का कम्मुनिकेशन क्या है इसका मतलब मेरे पास दो लिंक्स है लेकिन दूसरा लिंक पहले के बैक अप का काम नहीं कर सकता और अगर मैंने 10 में दो लिंक लगा दिया तो देखो यार रुप तो जाओ लूप अभी कैसे बन जाएगा अभी तो इस्टी भी पढ़ाई नहीं हमने मैं रुपो तो या सबर काफल क्या होता मीठा करता मीठा आप आम बहुत खाते हो अभी ऐसे सीजन में 10.1 10.2 मैंगेडरस ए मैंगेडरस भी वी लैंट 10 में यह पोर्ट भी और यह पोर्ट भी किसमें वी लैंट 10 अब ध्यान से देखो किस यूजर ने क्या देड करी और ऑर स्विच के पास आई स्विच को यह क्या दीगा दोनों पोर्ट किसमें हैं टैन में दोनों से क्या कर दिया कि यह कितने लोगों को समझवे है इस ऑल हम लोग ने कल बात की थी कि esti सोर्स में स्विच हमेशा कौन सा तो जो आर्प ट्राफिक आया था उसमें सोर्स मैप तो क्या था और डिस्टीनेशन क्या था अ मिलें आप में अगल एसे में सिह रेशकल और व्हे यहां नहीं आपको प्रेंटों को स्रूंच और यहां में फोन किया आप रोट में यहां आजा और एक दोस्त के रहा हैं कि सीथ बात मानों गया बाई, एक लोकीशन भेजड़ा जो लोकीशन यहां ले जारी है और एक लोकीशन भेजड़ा दोनों ही क्या है? जलता है इन सिमिलर केस, यह स्विच क्या रहा है मेरे पोर्ट नंबर मन करदने से में अके टरेसलान और रहा है पोर्ट नंबर मतलब मुझ घपलाया और इस केंडिशन को क्या नाम दिया उसने लूप लूप मतलब येस वट्डियू में लूप को हिंदी में क्या बोलते हैं जाकर भी तो लूप नहीं होता है कुछ और ही होता है जाकर भी तो आपको मैंने स्विच इस के केस में बता दिया लूप का मतलब क्या है सेम मुल्टिपल पोर्स पे लर्न होना इसका मतलब है दो लिंक भी नहीं लगा सकता स्विचिस के बीच में दो लिंक लगाया तो क्या बन रही है और सिंगल लिंक पर मैं डिपेंड हो गया, अगर सिंगल लिंक फेल हो गया, तो उस वीलेंड का ट्रैफिक क्या करे ? मैं सारी मीलां से ज्रैन को क्या कर सकता हूं कि यह आ doen यार तेरी बात भी jeśli यह जिले पाली यह कि कर सकता हूं मैं atención मैं सारी विलेंगे ट्रैफिक को केरी कर सकता हूं यह द्रह कि सब सकता हूं मैं जसे से कर सकता हूं मतलब यहां से यहां कभी भी कॉम्निकेशन पॉसिबल नहीं होगा नेकोशेट तो करेगा ही नहीं अभी DTP पर तो आया ही नहीं मैं अब भाग क्यों रहे हो लिग यहां किसी भी वीलन का ट्रैविंग ट्रैवल नहीं करेगा हां लाक का लुब यहां पुर्थ जिरॉटे नहीं है गांग बाइटेपा धर पोट उसका मंबर होता है तो वन के लिए ट्रग बनाने किया जुरुटा तो वन का नहीं का पुम्निकेशन तो अभी भी होगा जो पोर्ट इधर से कौन सी विलन का मेंबर है one का इस्टेंगे स्क्लियर तो विलन वन तो कुम निगेट करेंगी we are not talking about VLAN one हम तो और बाखी विलन्स की बात करें एक तरफ एकसेश बनाओ एक तरफ ट्रंक बनाओगे बाकी वीलन्स आपस में बात नहीं गर पाएंगी ये smilingator ट्रंक ये शुच और मेरा link एक्शस और त्रंक का मतलब आपको पता है आक्शस का मतलब inhale जो बूलन का मेंइबर हूं इसी वीलन Só for इस न जा मतलब सभी दूसरी प एक है क्या है पहली प्रॉ्लम्न कि एक single link से multiple VLANs क्या क्या जाएगा traffic अब दूसरी problem क्या है कि अगर मैं दो link लगा दूंगा और दो link क्या करेंगे multiple VLANs के traffic तो फिर तो loop बन जाएगी सुच के पास कितने ट्रंग पोटो को है दो इस loop को prevent करने के लिए हम क्या करते हैं कि stp क्या यूज करते है stp actually क्या करता है इन दोनों में से एक link को क्या और देगा block block क्यों करता कैसे करता है वो जब htp बढ़ाऊंगा तब बताऊंगा अ हब जिए अब क्या होगा यह link यूज आउग किसका काम करेगा गैब बैक अपको और जैसे यह लिंक डाउन जाएगा यह लिंक के आ जाएगा इस तो सारी प्रॉब्लम नुजाल हो गई मेरे को बैक अप भी मिल गया और मेरा एक सिंगल लिंक से मल्टिपल वील देगा ट्राफिक भी फ्लोग कर रहा हुआ प्रॉब्लम एक और आगई अब प्रॉब्लम एक और गया थी वीलन दस वीस तीस वीलन तीस वीस गस यह मैंने क्या बना लिये एक ट्रांग लेंक जो किसका ट्राफिक करीकरता है किसका मल्टिपल वीलन जो ट्राइज से बात कर रहा है उसी टाइम पर 20-20 से भी बात कर रहा और 30 तीस से भी बात कर रहा है बात कर रहे हैं आपस में स्विच वन ट्राफिक भेज रहा है स्विच टू रिकोगनाईस कैसे करेगा यह ट्राफिक कौन से विलंग से बिलॉंग करता है इसका मतलब और ट्रंक लिंग्स वाट इस नीडिड़ उसनी ड्राफिक वाट इस नीडिड़्ेड विलंट ट्रंक लिंग्स पर्फॉर्म करता है विलंट ट्रॉंग तो विलंट ट्रॉंग को परफॉर्म करने के लिए स्विच के पास दो प्रोटोकॉल है एक आई एसल एक है डॉट मन की कर डिस्कुस करेंगे इनके बारे में कि आई एसल क्या होता है और डॉट पढ़ गया है यतना बढ़ाया चाहिए